थाना शाहगंच के डिविजन चौकी क्षेतर में प्रॉपर्टी विवाद में भतीजे ने अपने संगसाथियों के साथ मिलकर चाचा की गोली मार कर हत्या कर दी हत्या की सूचना से पुलिस मह कमे में हड कम्प मच गया पुलिस के अलाधिकारी मौके पर पहुँच गये पुलिस ने शब को कोस्माडम के लिए भेज कर हत्यार भतीजे की तलाश शुरू कर दी है मंगलवार देर शाम कुधान शाहगंच के भोगी पुरा चौराहे के पास उस समय अफरा तफरी मच गई जब परिवार के विवाद में भतीजे ने चाचा की गोली मार कर हत्या कर दी रियाईशी इलाके में तावर तोड फाइरिंग से इलाके में भगदड़ मच गई 65 वर्षय राम मुदगल की हत्या कारोप उनके भतीजे सुधाइशु मुदगल और उसके साथियों पर लगा है बताये जो रहा है चाचा और भतीजे की प्रॉपर्टी का विवाद कई बार थाना शागन्स तक भी पहुँचा लेकिन पुलिस ने मामले को रफादफा कर निप्टा दिया राम मुदगल पेशे से एडवोकेट हैं हत्या की सूचना मिलने से पुलिस में कभी महड़तम मच गया अननफानन में पुलिस के अलाधिकारियों सहित भाजपा के विधायक योगेंदर पाद्धिया भी मौके पर पहुँच गए नोगिर पोजी पुलिस ने मृतक केशब को पोस्वाडम के लिए भेज दिया है वही एससपी आगरा सुधिर कुमार सिंग ने बताया कि हत्या का जल्द खुलासा कर दिया जाएगा और हत्यारे को जल्द ही गिराफतार कर लिया जाएगा जैसा कि बताया गया है नॉन प्रक्टेशिंग एड़ोकेट से रस्टेशन उनका था लेकिन प्रक्टेशन नहीं क्या करते से और जो लोग नामज़त कराएगा है उसमें से भी कुछ लोग एड़ोकेट है बीजी माज़नी उसके लिए हरेंदर की रिपोर्ट